असलाम अलेकुम सबसे पहले मैं इस मौझूदा वक्त के बारे में कहना चाहूं कि जो लॉक्टाउन हुआ है यह हमारी खुद की सेप्टी के लिए हुआ है यह हमारी मज़़ूरी है कि हम अपने अपने घरों में हैं अपने अबादत काउं को छोड़े हुए हैं अपने रिश्यगारों अपने अजीज़ अखारिक को छोड़े हुए है तो यह एक हमारी मज़़ूरी है हाँ कहीं न कहीं तकलीफ होती है कि हम अपनों से दूर है लेकिन जरा गौर करें कि वो दर्द वो तकलीफ जो कई सालों से है और ये दर्द तकलीफ वक्त के साथ साथ बढ़ती जा रही है कि दुक्तर रसूल के कबर पे कोई साया नहीं है कोई चराव रोशन करने वाला नहीं है उनके ख़वर पे तो मुझे नहीं लगता कि इस वक्त से बहतर कोई निजाल होगी इसके लिए क्योंकि अगर कोई भी बीजी सैदा का चाहने वाला वहाँ जाता है जारत के लिए और हाई सैदा कहें के रो देता है तो उसको कोड़े लगाए जाते हैं जलुम की अदिशा आज हम अपने अपने घरों में सेथ हैं सिर्फ हम निकल नहीं सकते तो हमें इतनी तक्रीफ हो रही है हम किसी से मिल नहीं सकते लेकिन जरा सोचें आप वो दुगतर रसूल है जहाज़ा हमें इसे खरू फिकर करनी चाहिए और हमें इसके खिलाब आवाज उठानी चाहिए प enferूे की जलुम के खिलाब आवाज उठाना क्योंके बीबी स्यदा का सबसे बड़ा हद़ यहाई है कि उनुने भी जल्म के खिलाब आवाज उठाई और इसी रे जो जालिम और जाविर है वो लोग हमेशा से यही सोचते आए कि जो जल्म के खलाफ जो शद्यत आवाज उताती है उसे दबाँ दिया जाए आप देखें कि दुन्या में वाहिद एक शिया कौम है कि जो जल्म के खलाफ आवाज उठाती है और सभसे ज़्यादा गत्र की जा रही है ये शिया फ हौ्म सभसे ज़्यादा इसको युद अबाय जा रहा है क् laser पसंद फम यह्म है इसां है। हुआही भी जिन्दा फम है इसलिए और मैं उमीद करती हूँ कि आप सब इस पर उग्रोफिक्र करें wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh